हेलो सिविल इंजीनियर्स, मेरा नाम है Shahzeb. I am professional estimation and costing engineer और आप सब इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। तो आज का जो हमारा सेशन है, आज हम इसमें बात करने वाले हैं कोटेशन के बारे में। तो हम देखेंगे कि कोटेशन क्या है, इसकी क्यों ज़रूरत पड़ती है और कैसे हम इसको बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कोटेशन क्या है। ये एक तरीके का डॉक्यूमेंट है जो कि हम हर फील्ड में, ना कि सिर्फ सिविल इंजीनियरिंग में बल्कि हर एक फील्ड में इसको यूज़ किया जाता है। ये हम बनाते हैं एक्सेल फॉर्मेट में इसको बनाया जाता है कोटेशन को। और इसकी क्या ज़रूरत रहती है, मान लीजिए आप किसी भी क्लाइंट का काम करते हैं तो आपको जब वो काम देगा कोई भी, तो आपसे बोलेगा कि आप कोटेशन दो। कोटेशन का मतलब होता है कि आप किस रेट में उसका काम करके दे रहे हैं। तो पहले वो सारे के सारे जो भी उसके सब कॉन्ट्रैक्टर्स रहेंगे जिनसे भी वो काम कराना चाह रहा है, उन सभी से वो कोटेशन की डिमांड करेगा, ताकि आपके और अदर जो आपके सब कॉन्ट्रैक्टर जो आपके साथ और भी लोग काम कर रहे हैं उन सबके रेट्स में क्या डिफरेंस आ रहा है, तो जिसके रेट्स उसको ठीक लगते हैं उसको वो काम देगा। तो कोटेशन में क्या दिया जाता है, रेट्स के, यानी कि अगर मैं मान लीजिए किसी क्लाइंट का काम कर रहा हूँ तो मैं किस रेट में उसके काम को कर सकता हूँ। तो मैं अपनी तरफ से एक कोटेशन बनाऊंगा और मैं क्लाइंट से पूछ लूँगा कि क्या क्या काम आपको कराना है। अब ऐसा तो नहीं है कि सारे काम एक जैसे होंगे, सबके एक रेट हैं, या फिर आपका कोई भी काम सेम टेक्निक से किया जा रहा है, तो हर एक काम अलग अलग है। मान लीजिए हम यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग की बात कर रहे हैं, हम बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की बात कर रहे हैं, तो इसमें आपको कॉन्क्रीटिंग भी करनी है, आपको steel भी लगानी है, फॉर्म वर्क भी लगाना है, ब्रिक वर्क भी करना है। तो इस तरीके से सारे अलग अलग काम है, सारे अलग अलग काम में अलग अलग तरीके की लेबर लगती है, अलग अलग मशीनरीज यूज़ होती है, अलग अलग मटेरियल्स यूज़ होते हैं, तो उन सभी के रेट्स भी अलग अलग रहते हैं। तो इन सभी रेट्स को आपको अलग अलग बताना पड़ेगा क्लाइंट को कि मैं आपके लिए ब्रिक वर्क इतने रुपए क्यूबिक मीटर या स्क्वायर मीटर में कर सकता हूँ, ये कंक्रीट का मेरा रेट है, ये इतना रेट मेरा फॉर्म वर्क है। तो अलग अलग रेट आप उसको बता रहे हैं हर एक चीज़ के। इसी तरीके से आपके साथ के जो और भी कॉन्ट्रैक्टर्स हैं जो उसका काम करना चाह रहे हैं, वो अपने अलग अलग रेट्स उसको बता रहे हैं। तो इसको हम कैसे बताएंगे, हम एक एक्सेल फॉर्मेट में एक डॉक्यूमेंट तैयार करेंगे जिसमें हम सारे रेट्स वगैरह शो कर देंगे और जो भी काम की डिटेलिंग है उसको हम वहाँ पर दिखा देंगे। तो इस तरीके से ये आपका डॉक्यूमेंट है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, reinforce construction project private limited, यहाँ पर हमने अपनी कंपनी का नाम दिखाया है। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपको क्या दिखाना है, आपको जीएसटी नंबर। तो यहाँ बेसिक डिटेल्स जिस तरीके से बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स में हम बनाते हैं और उसमें हम बेसिक डिटेल्स दिखाते हैं, यहाँ भी आपको सारी बेसिक डिटेल्स अपनी दिखानी है। आपकी जो कंपनी का नाम है वो आप यहाँ पर दिखा रहे हैं कि आप reinforce से, reinforce Construction Project से आप इस कोटेशन को बना रहे हैं। यहाँ पर आप अपना जीएसटी नंबर शो कर देंगे, यहाँ पर आप इजीली दिखा सकते हैं जीएसटी नंबर जो भी आपका है। आपका हेड ऑफिस का जो एड्रेस है वो यहाँ पर आप शो करेंगे और इसके बाद आप यहाँ पर ईमेल आईडी आपकी, अपनी जो भी मोबाइल नंबर है वो सारी यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट डिटेल्स दे देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर दिखाएंगे कि प्रिपेयर्ड बाय, अगर आप यहाँ दिखाना चाहते हैं कि किसने प्रिपेयर की है, मान लीजिए यहाँ पर मैंने इसको प्रिपेयर किया है तो मैं यहाँ पर अपना नाम शो कर दूंगा, प्रिपेयर्ड बाय शाजेब। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कोटेशन फॉर स्ट्रक्चर वर्क और लेबर रेट पे हम ये काम कर रहे हैं। तो अब लेबर रेट इसमें क्या है, तो लेबर रेट जैसे कि आप किसी भी काम को कर रहे हैं, आप किसी भी क्लाइंट का काम कर रहे हैं, तो मान लीजिए क्लाइंट सारा का सारा मटेरियल खुद से प्रोवाइड कर रहा है, आपसे बोल रहा है कि सिर्फ आप काम कराइए अपनी लेबर लगा करके, सारा मटेरियल हम देंगे, तो वो आपकी जो कोटेशन होगी वो लेबर Rate Quotation है। अगर मान लीजिए क्लाइंट बोल रहा है कि सारा काम आपको करना है और मटेरियल्स भी आपको सारे खुद यूज़ करने हैं, मटेरियल्स का जो पैसा बनेगा वो हम आपको दे देंगे, तो वो क्या होगा, वो आपका विद मटेरियल कोटेशन होगी। तो यहाँ पर हम लेबर रेट की बात कर रहे हैं, यानी कि जो आपका मटेरियल्स है वो क्लाइंट की साइड से प्रोवाइड किया जा रहा है। तो कोटेशन फॉर स्ट्रक्चर वर्क, यहाँ पर स्ट्रक्चर वर्क आप कर रहे हैं तो स्ट्रक्चर वर्क शो कर देंगे। अगर आपका फिनिशिंग वर्क है आप फिनिशिंग वर्क दिखा देंगे। जो भी आप काम करते हैं उस काम के लिए आप यहाँ पर शो कर देंगे कोटेशन फॉर स्ट्रक्चर वर्क। और लेबर रेट पे हम बात कर रहे हैं, यानी कि हम सिर्फ अपनी लेबर लगा करके काम को करा रहे हैं। यहाँ पर नेम आपका प्रोजेक्ट मैनेजर जो भी है उसके नाम पे आप कोटेशन दे रहे हैं, और जो आपका कंपनी है वो यहाँ पर आप शो कर देंगे किसके, आ, जो भी मान लीजिए एल एन टी कंस्ट्रक्शन है तो एल एन टी के आपने यहाँ पर कंपनी का नाम शो कर दिया जिसको आप कोटेशन दे रहे हैं, और प्रोजेक्ट मैनेजर जो भी होगा वहाँ पर या जिस भी अथॉरिटी के नाम पे जा रहा है उसका आप यहाँ पर नाम शो कर देंगे, उसकी पोस्ट आप शो कर देंगे यहाँ पर। इसके बाद आगे चलेंगे हम तो यहाँ पर हम देखेंगे सीरियल नंबर दे रखा है हमें, डिस्क्रिप्शन दे रखा है, यूनिट दे रखा है, यूनिट रेट है, क्वांटिटी है और अमाउंट है। तो यहाँ पर हम जैसे कि देख लेते हैं, सबसे फर्स्ट में हमें यहाँ दे रखा है इसने पीसीसी कास्टिंग बाय पंप, यानी कि अब हम यहाँ से दिखा रहे हैं कि हम जो जो काम करेंगे उसके क्या क्या अलग अलग उनका यूनिट क्या है, उनके रेट्स क्या रहेंगे, और जो बीओक्यू में क्वांटिटी है उसको हम यहाँ पर पुट करके अमाउंट निकाल लेंगे। तो पीसीसी हम कास्ट कर रहे हैं पंप से, मैनुअली कास्ट नहीं कर रहे हैं। अब क्लाइंट ने हमें पहले बता रखा है कि पीसीसी जो कास्ट होगी वो पंप से कास्ट होगी, तो हमने यहाँ पर क्लियरली शो कर दिया पीसीसी कास्टिंग बाय पंप। अगर मैनुअली हो रही होती तो हम यहाँ पर मैनुअली शो कर देते। तो पीसीसी अगर हम पंप से कास्ट करेंगे तो पंप का चार्ज वहाँ पर बढ़ जाएगा, और ये यहाँ पर हमारा जो इसका यूनिट है वो है क्यूबिक मीटर, और यहाँ पर आपको रेट मिल जाता है दो सौ बीस रुपये क्यूबिक मीटर। ठीक है, इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर जो आपको रेट मिला दो सौ बीस रुपये, ये आपने रेट एनालिसिस प्रोसेस से निकाला। जो रेट एनालिसिस आपको हमारे reinforce के चैनल पे बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, तो उस तरीके से हमने रेट एनालिसिस करके हमने यहाँ से निकाला कि इसका जो लेबर रेट आ रहा है हमारा प्रॉफिट ऐड करके वो दो सौ बीस रुपये क्यूबिक मीटर आ रहा है, यानी कि दो सौ बीस रुपये क्यूबिक मीटर में हम उसका काम कर सकते हैं, उसमें हमारा प्रॉफिट जितना भी है वो हमने ऐड कर रखा है ऑलरेडी। तो यहाँ पर दो सौ बीस रुपये एक क्यूबिक मीटर अगर कॉन्क्रीट कास्ट करते हैं हम क्लाइंट की और मटेरियल क्लाइंट प्रोवाइड कर रहा है तो दो सौ बीस मिल गया। क्वांटिटी में आप वो क्वांटिटी दिखाएंगे जो क्लाइंट आपको दे रहा है, या फिर उसने अगर आपको बीओक्यू दे रखा है कि आपकी मान लेते हैं हम यहाँ पर एक सौ पचास रुपये, सॉरी एक सौ पचास क्यूबिक मीटर आपको पीसीसी कास्ट करनी है, तो यहाँ पर आपने 150 क्वांटिटी दिखा दी। और अमाउंट आपका कैसे निकलेगा, आपका एक क्यूबिक मीटर का जो रेट है दो सौ बीस रुपये है और एक सौ पचास टोटल क्वांटिटी है, तो यहाँ पर आप इसको सेलेक्ट करेंगे, एंटर, यहाँ पर आपको अमाउंट मिल जाता है तैंतीस हज़ार रुपये पीसीसी कास्ट करने का चार्ज है, एक सौ पचास क्यूबिक मीटर पीसीसी। एक क्यूबिक मीटर का चार्ज जो है दो सौ बीस रुपये आपको पे कर रहा है क्लाइंट। तो ये कोटेशन आप देंगे तभी वो आपको एग्री करेगा इन रेट्स पे। अगर मान लीजिए इन कम रेट्स पे कोई और काम कर रहा है तो वो उसको दे देगा। तो यही कोटेशन है, यानी कि आपको अपने रेट्स बताने हैं जिसका भी आप काम कर रहे हैं कि मैं इस रेट में काम कर सकता हूँ। तो ये डॉक्यूमेंट जो बनता है यही आपका कोटेशन कहलाता है।
इसी तरीके से हम आगे देखेंगे RCC footing and pedestal casting by pump, तो यहाँ पर हमने रेट दिखा दिया। आरसीसी वॉल तीसरे नंबर पर आप देखेंगे यहाँ पर RCC wall and column casting by boom pump. अब बूम पंप से कर रहे हैं तो यहाँ पर इसका चार्ज और बढ़ जाता है और यहाँ पर इसका जो अमाउंट है वो आपका अलग आएगा, क्योंकि यहाँ पर जो यूनिट रेट है वो टू फिफ्टी रुपीज़ आ रहा है। एक क्यूबिक मीटर अगर आपको कास्ट करना है तो दो सौ पचास रुपये क्लाइंट आपको पे करेगा। यानी कि अभी अगर हम नॉर्मल पंप से कंक्रीट को कास्ट कर रहे थे तो यहाँ पर जो रेट था दो सौ बीस रुपये था, लेकिन जब हम बूम पंप्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर दो सौ पचास रुपये एक क्यूबिक मीटर का रेट हो जा रहा है, क्योंकि उसका चार्ज जो है बढ़ जा रहा है। तो इस तरीके से आप रेट एनालिसिस प्रोसेस से ये सारे रेट्स निकालेंगे और इन रेट्स को जब आप क्लाइंट को देंगे तो जो डॉक्यूमेंट बनेगा उसको हम कोटेशन बोलते हैं। तो इसी तरीके से सारा काम है आपका। आरसीसी स्लैब आप कास्ट कर रहे हैं, शटरिंग वर्क आप कर रहे हैं, making of shuttering for all sizes आप यहाँ पर देखेंगे पचपन रुपये स्क्वायर मीटर में आप शटरिंग को बना रहे हैं। यहाँ पर जो यूनिट है वो चेंज हो जाता है, स्क्वायर मीटर हो जाता है, ठीक है। अब मान लीजिए आपकी शटरिंग जितनी भी है वो आप यहाँ पर क्वांटिटी शो करके अमाउंट दिखा देंगे। रीमेकिंग हो रहा है, ठीक है, रीमेकिंग भी किया जाता है शटरिंग का, जो आपका प्लाईवुड का शटरिंग होता है वो रीमेकिंग हो जाता है। उसका जो चार्ज है forty two rupees per square metre है। इसके बाद आपका स्टील वर्क है, स्टील वर्क पे आप देखेंगे पर मीट्रिक टन बासठ सौ रुपये आपको पे करेगा क्लाइंट एक टन के लिए पर एम टी, एम टी जो है मीट्रिक टन है आपका। इसके बाद आपका फिक्सिंग ऑफ स्कैफोल्डिंग है, रिमूविंग ऑफ स्कैफोल्डिंग है, ये भी आपको दे रखा है क्यूबिक मीटर में ग्यारह रुपये क्यूबिक मीटर आपका स्कैफोल्डिंग फिक्सिंग है और सात रुपये इसका रिमूविंग है। तो यहाँ पर जो भी बीयू की क्वांटिटी रहेगी वो सारी आप यहाँ पर शो कर देंगे और इसके बाद आपको यहाँ पर सारा अमाउंट मिल जाएगा। फिर आप यहाँ पर इसका सब टोटल करेंगे, जो भी आपका टोटल आएगा वो यहाँ पर आप टोटल दिखाएंगे। टोटल करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे जीएसटी की क्लॉज दे रखे हैं, यहाँ पर आपको दे रखा है सीजीएसटी, एसजीएसटी और टोटल आपका जो जीएसटी है वो बारह परसेंट। तो सेंट्रल का जो जीएसटी है वो आपका सिक्स परसेंट है, स्टेट का सिक्स परसेंट है और जो आपका इंटीग्रेटेड यानी कि टोटल जो आ रहा है वो बारह परसेंट का जीएसटी लगेगा, आपका जो टोटल अमाउंट मिलेगा। मान लेते हैं हम यहाँ पर कि हमें एक लाख का हमारा अमाउंट लग रहा है, तो एक लाख पे आपका जो है जीएसटी लगेगा। कितना लगेगा इस पर, तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे और मल्टीप्लाई हम यहाँ पर कर देंगे पॉइंट जीरो सिक्स, तो आपका छः हज़ार ये वाला जीएसटी लग रहा है और सेम हमारा एस जीएसटी लगेगा छः हज़ार और टोटल हमारा जो बनेगा वो यहाँ पर हम इसको प्लस कर देंगे दोनों को, बारह हज़ार रुपये इस पर बारह परसेंट का जीएसटी लग रहा है। टोटल अमाउंट आपका कितना होगा, आप टोटल जो अमाउंट है और प्लस आप यहाँ पर इसको ऐड कर देंगे बारह हज़ार को, एक लाख बारह हज़ार आपका जीएसटी मिला करके अमाउंट बैठ रहा है एक लाख बारह हज़ार। तो आपका जो अंडर कंस्ट्रक्शन पे जीएसटी लगता है वो बारह परसेंट का लगता है, तो आपकी जितनी भी कोटेशन जाएंगी उन सभी में आपका बारह परसेंट रहेगा। हालांकि आपके अलग अलग डिपार्टमेंट में ये अलग अलग हो सकता है, लेकिन मैं अंडर कंस्ट्रक्शन की बात कर रहा हूँ, किसी भी बिल्डिंग के रिलेटेड बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर आपका कोटेशन पे बारह परसेंट का जीएसटी लगेगा। इसके बाद आपका ऑथराइज सिग्नेचर जो भी आपका मान लीजिए मैं बना रहा हूँ तो मैं यहाँ पर अपने साइन करूँगा और अमाउंट इन वर्ड्स में यहाँ पर मैं शो कर दूंगा कि जो आपका एक लाख बारह हज़ार आ रहा है उसको वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड यहाँ पर मैं शो करूँगा, वर्ड्स में उसको शो करूँगा। तो इस तरीके से ये आपकी कोटेशन बनेगी। तो आई होप आपको बहुत अच्छे से यहाँ पर चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपको कोटेशन बनानी है तो आप कैसे बना सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे reinforce के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you so much.